भारत में क्रिकेट को खूब पसंद किया जाता है। ऐसे में फैंस के मन में ये दिलचस्पी भी रहती है कि आखिर भारतीय क्रिकेटर्स की कमाई कितनी होती है और वे सरकार को टैक्स कितना देते हैं, जिसको लेकर हाल ही में एक रिपोर्ट सामने आई है, जिसके मुताबिक जितनी पाकिस्तान टीम के खिलाड़ियों की सैलरी नहीं है, उससे ज्यादा भारतीय क्रिकेटर्स सालाना टैक्स देते हैं। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं सचिन तेंदुलकर, विराट कोहली से लेकर एम एस धोनी तक सालाना कितना टैक्स सरकार को देते हैं। विराट कोहली सबसे ज्यादा कमाई करने वाले दूसरे भारतीय क्रिकेटर हैं, लेकिन सबसे ज्यादा टैक्स देने वाले विराट पहले क्रिकेटर है। रिपोर्ट के मुताबिक विराट कोहली की कमाई सालाना 1900 करोड़ से ज्यादा की कमाई है। वहीं साल 2023-24 में कोहली ने छाछठ करोड़ रुपए का टैक्स भरा है, जो इस साल किसी भी क्रिकेटर द्वारा दिया जाने वाला सबसे ज्यादा टैक्स है। Team India के पूर्व कप्तान एम एस धोनी की नेटवर्थ रिपोर्ट के मुताबिक 1040 करोड़ रुपए हैं। वहीं साल 2023-24 में धोनी ने 38 करोड़ रुपए का टैक्स भरा है। धोनी इस साल दूसरे सबसे ज्यादा टैक्स भरने वाले भारतीय क्रिकेटर हैं। पूर्व भारतीय महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर ने अपने करियर में कई बड़े रिकॉर्ड बनाए, जिनको तोड़ पाना उतना आसान नहीं है। वहीं बात अगर सचिन की नेटवर्थ की करें तो उनकी नेटवर्थ 1436 करोड़ रुपए हैं। वहीं साल 2023-24 में सचिन तेंदुलकर ने 28 करोड़ रुपए का टैक्स भरा है। सचिन इस साल सबसे ज्यादा टैक्स भरने वाले तीसरे क्रिकेटर हैं।